नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे mission lantana के बारे में जो कि राजस्थान से बिलोंग करता है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा बेसिकली ये mission lantana है क्या, इसका पर्पस क्या था, इसकी वजह से जो आपका इकोलॉजिकल इम्बैलेंस था वो क्यों क्रिएट हो रहा था, बायोडाइवर्सिटी को क्या खतरा था, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर न्यूज़ में देख सकते हो, ये आपका द हिंदू में आर्टिकल आया था, weeding out lantana restores grasslands in Rajasthan. तो बेसिकली क्या हुआ है, मैं आपको बता दूं कि राजस्थान में जो उदयपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां पर आपको एक छोटा सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगा जिसका नाम है sajjangarh, sajjangarh wildlife sanctuary. तो वहां पर क्या हुआ था कि एक इन्वेसिव lantana बुश आ गया था। तो बेसिकली क्या होता है, जब हम किसी इन्वेसिव स्पीसी की बात करते हैं, इसका सिंपल अर्थ है कि वो जो पर्टिकुलर स्पीसीज है जो कि ग्रो हो रहा है उस एरिया में, वो वहां से बिलोंग नहीं करता है। उस इन्वेसिव स्पीसीज को कहीं बाहर से दूसरी जगह से लाया गया है और उसने क्या किया है कि वहां की जो नेटिव स्पीसीज है उसको ओवरटेक कर लिया है। वहां की जो खुद की स्पीसीज है जो कि वहां से बिलोंग करती है उसकी ग्रोथ कम हो रही है, वहां की बायोडाइवर्सिटी कम हो रही है और जो इन्वेसिव स्पीसीज लाया गया था उसकी संख्या ज्यादा होती जा रही है। तो इसकी वजह से वहां पर जो पूरा फूड चेन है, इकोलॉजिकल इंबैलेंस है, वो क्रिएट हो जाता है। तो यही चीज यहां पर देखने को मिला। sajjangarh wild life sanctuary में एक lantana बुश आ गया था जो कि एक इन्वेसिव स्पीसीज है। तो इसकी वजह से क्या हुआ था कि वहां के बायोडाइवर्सिटी को खतरा हो रहा था, जो ग्रास लैंड है वहां के उसको रिस्टोर करने की आवश्यकता थी। इसके लिए एक स्पेशल ड्राइव चलाया गया जो कि है आपका mission lantana. और यह बताया जा रहा है कि करीब वन एंड हाफ मंथ लंबा ये पूरा कैंपेन चला था ताकि ये जो lantana स्पीसीज है इसको हटाकर जो वहां की नेटिव स्पीसीज है उसको वापस से प्लांट किया जाए। मैं इसके ऊपर वापस से आऊंगा, लेकिन इसके पहले आप देख सकते हो कि ये एग्जैक्टली इसकी लोकेशन क्या है। तो ये जैसा कि आप देख पाओगे ये है न्यू दिल्ली और इसके यहां से स्टार्ट होता होगा, आपको पता है ये है अरावली हिल्स। तो जो अरावली हिल्स का ये जो सदर्न पार्ट है उदयपुर में, तो वहां पर आपको ये sajjangarh wild life sanctuary देखने को मिलेगा। ये काफी छोटा सा है, आप देख सकते हो करीब 5.19 स्क्वायर किलोमीटर का है, लेकिन यहां पर आपको काफी बड़ी मात्रा में हर्बीवोरस स्पीसीज देखने को मिलेंगे। तो अगर हर्बीवोरस को प्रॉब्लम होगी तो इसकी वजह से कार्निवोरस को प्रॉब्लम होगी, तो ये सारा फूड चेन प्रॉब्लम हो जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हो कि इसका साइंटिफिक नेम है lantana कैमरा। ये एक तरह का काफी थिक फॉर्मिंग श्रब है, ये आप देख सकते हो यहां पर। ये इसी सेंचुरी का है जहां पर लोग जो है इस lantana जो बुश है उसको हटाने की कोशिश कर रहे हैं। तो काफी थिक ये आपका यहां पर जम जाता है। लेकिन इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आती है, देखिए प्रॉब्लम ये आती है कि अगर इनकी ग्रोथ यहां पर ज्यादा होगी तो जो प्रॉपर सनलाइट है बाकी अदर स्पीसीज को जो यहां पर हैं उनको क्या प्रॉपर सनलाइट मिल पाएगी, नेचुरल लाइट मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। तो इसकी वजह से जो न्यूट्रिशन है फ्लोरा और फौना को वहां पर वो नहीं मिल पाता है। तो ये मेन प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही थी। इसके अलावा जो एनिमल्स हैं उनको जो प्रॉपर चारा चाहिए होता है, फॉरेज चाहिए होता है, वो नहीं होता है, क्योंकि ये जो आपका lantana है इसमें बताया जा रहा है टॉक्सिक सब्सटेंसेज हैं, राइप बेरीज को कंज्यूम नहीं कर सकते हैं एनिमल्स। इसकी वजह से वहां पर जो नेचुरल ग्रोथ है वहां की ग्रास और अदर श्रब्स का वो बंद हो गया था। और अब सोच के देखिए, यहां पर अगर ग्रास बंद हो जाएगा उगना, वहां पर जो श्रब्स है वो नहीं उग पाएंगे, तो हर्बीवोरस कहां से चीजों को कंज्यूम करेंगे? तो इसकी वजह से क्या होगा, हर्बीवोरस के जो, जो संख्या है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी। फिर इसकी वजह से क्या होगा, जो कार्निवोरस एनिमल्स हैं जो कि हर्बीवोरस के ऊपर डिपेंड करते हैं, उनके ऊपर प्रे करते हैं, तो कार्निवोरस भी धीरे धीरे मरने लगेंगे। तो ओवरऑल जो फूड चेन है दोस्तों वो पूरा बिगड़ जाता है, इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेज आ जाता है, जिसकी वजह से जो mission lantana है इसको लाने की काफी आवश्यकता पड़ गई। अब कौन लेकर आया इसको? क्या भारत सरकार ने लिया? जी नहीं। वहां पर क्या था कि जो लोकल में जो एक सीनियर वुमेन पुलिस ऑफिसर हैं जिनका नाम है विनीता ठाकुर, उन्होंने क्या नोटिस किया कुछ समय पहले कि जो वहां के स्पॉटेड डियर हैं उनके बिहेवियर में कुछ चेंजेस देखने को मिल रहे थे। उस चेंज को नोटिस कर कर उन्होंने यहां पर डिस्कशन किया वहां के वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स के साथ और एक इनिशिएट किया एक एक्शन, ताकि जो lantana बुश था पूरे sajjangarh wild life sanctuary में, and let me tell you कि ये 50% आपका फैल गया था उस पूरे सेंचुरी के अंदर, तो उसको हटाने का पूरा ये एक्शन लिया गया था वहां की वुमेन सीनियर पुलिस ऑफिसर के द्वारा। अब इस पूरे ड्राइव के अंदर बेसिकली क्या किया गया, एक, एक तरह का ये कलेक्टिव एफर्ट था। श्रमदान आपने सुना होगा, तो यहां पर क्या होता है कि लोग खुद से वॉलंटियर करते हैं अपना फिजिकल वर्क देने के लिए। तो यहां पर जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं, पुलिस पर्सनल हैं, वाइल्ड लाइफ लवर्स हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं जो कि वॉलंटरी ग्रुप से बिलोंग करते हैं, लोकल के विलेजर्स हैं, सभी ने आकर यहां पर एफर्ट लगाया ताकि ये जो आपका lantana ग्रास जो बुशेज हैं उसको हटाया जा सके। और उन्होंने बताया जा रहा है कि हैंड ग्लव्स और बाकी इक्विपमेंट्स के थ्रू इसको हटाने की कोशिश की। हाँ, एक और चीज ध्यान रखना एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये जो श्रब है आपका बुशेज हैं, इसके अंदर छोटे छोटे फ्लावर्स भी देखने को मिलेंगे। तो अगर एग्जाम में आता है कि क्या इसमें फ्लावर्स होते हैं, जी हाँ बिल्कुल होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये जो पूरा ड्राइव है बताया जा रहा है कि 45 डेज तक चला था और 10 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड को यहां पर क्लियर किया जा चुका है। क्लियर करने के बाद क्या किया जाएगा, जो वहां के नेटिव स्पीसीज हैं उसको लगाया जाएगा। बताया जा रहा है 500 से ज्यादा जो सैम्पलिंग्स हैं वो क्लियर्ड पॉकेट्स में यहां पर लगाए गए हैं। और भी आगे जाकर जो ग्रास है वहां के प्लांट सीड्स हैं, हर्बीवोरस एनिमल्स के लिए जो यूजफुल हैं वो यहां पर लगाए जाएंगे। लेकिन यहां पर एक और सवाल आता है कि ये जो lantana बुशेस हैं ये एंटर कैसे किए, ये आए कहां से? तो ऐसा बोला जाता है कि 1807 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था और इसकी वजह से क्या हुआ, जो आसपास के जो वाइल्ड लाइफ रिजर्व्स हैं, रिवर बैंक्स हैं, प्रोजेक्ट टाइगर के जो एरियाज हैं वो धीरे धीरे एंटर करने लग गए और वहां की जो नेटिव ग्रास हैं वो कम होने लग गई और बायोडाइवर्सिटी धीरे धीरे कम होने लग गई। और सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा ये जो lantana है ये धीरे धीरे क्या होने लगा कि जो पास्चर्स लैंड है, जो कि जो चारा करते हैं, जो ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, उन वहां पर भी ये एंटर होने लग गया और चारे में कमी आ गई, कम हो गया, और जिसकी वजह से अल्टीमेटली जो विलेजर्स की लाइवलीहुड है उसको इंपैक्ट होने लग गया। क्योंकि विलेजर्स जो जो हैं वो कैसे कमाते हैं, वो अपने एनिमल्स को लेकर यहाँ पर जाते थे ग्रेजिंग एरियाज में, लेकिन अगर वहाँ पर चारा ही नहीं मिलेगा तो एनिमल्स कंज्यूम कैसे करेंगे। तो ये सारी दिक्कत आने लगी। और इसके पहले भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे गए हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, केरला की जो एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी है उसको बहुत बड़ा खतरा हो गया था एक इन्वेसिव स्पीसीज जिसका नाम है North African catfish. Basically nineteen eighties में पूरे विश्व भर में यहाँ पर एक्वाकल्चर के लिए ज्यादा से ज्यादा फिशेस की संख्या हो, ये पूरे विश्व भर में इंट्रोड्यूस किया गया था। लेकिन केरला के अंदर ये बहुत बड़ा खतरा बन गया था और इनकी संख्या काफी ज्यादा हो गई थी, जो कि वहां की जो बायोडाइवर्सिटी है उसको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। तो इसकी वजह से आपको कई सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे। यूपीएससी में आपको कैट फिश या फिर अलग अलग एग्जाम्पल्स के तौर पर क्वेश्चंस आ सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। अब इसका सोल्यूशन क्या है, देखिए जो अभी हमने lantana मिशन के बारे में बात की, क्या ये एक परमानेंट सोल्यूशन है? तो इसके बारे में बताया वहां के जो उदयपुर के सतीश शर्मा है एनवायरमेंटलिस्ट, उन्होंने बताया कि इस तरह का जो पूरा मिशन है ये हमें अगले तीन चार साल तक हर रेनी सीजन्स में लेना होगा, क्योंकि सिर्फ एक बार करने से ये नहीं होगा। हमें अगले तीन चार साल तक जब नहीं कर देते तब तक ये परमानेंट सोल्यूशन जो इंपैक्ट है वो आपका नहीं आ पाएगा। और इसको एक उन्होंने काटने का तरीका भी बताया। उन्होंने बताया कि जो हिली एरियाज होते हैं वहां पर हमें क्या करना चाहिए, टॉप से बॉटम की तरफ आना चाहिए, क्लियर करना चाहिए। और जो आपके प्लेन के एरियाज होते हैं वहां पर क्या करना चाहिए, जो lantana जो आपका ये बुशेस हैं उसको हटाना सेंटर से स्टार्ट करना चाहिए, सेंटर से हटाना चाहिए। अगर हम पेरीफेरी से सेंटर की तरफ जाएंगे तो ये उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा। तो ये सारी चर्चा करी गई थी सतीश शर्मा जी के द्वारा। तो आई होप कि दोस्तों यहाँ पर सारी चीजें आपको पता लग गई होंगी। जाने से पहले मैं एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं रिगार्डिंग बायोडायवर्सिटी। इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। दो स्टेटमेंट है यहां पर, यूपीएससी पर्पस वाला क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करिएगा। इसका जो राइट आंसर है वो मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, प्लस यहाँ पर टेलीग्राम पर भी इसका आंसर मैं डाल दूंगा। स्टोरीज में मैं लगातार कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं, आप इंस्टाग्राम पर जाकर यहाँ पर इसको खेल सकते हैं, वहां पर नहीं है तो टेलीग्राम पर भी आपको मिल जाएगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.